हेलो स्टूडेंट, तो आज हम लोग डिफरेंट टाइप ऑफ Placentation देखेंगे और uh, जो एग्जाम्पल है इसमें दिया हुआ उन एग्जाम्पल्स को यहाँ पे हम लोग कोशिश करेंगे कि देख लें। जैसे पहला जो Placentation है वो मार्जिनल है और मार्जिनल के केस में आपने पढ़ा होगा कि एग्जाम्पल दिया हुआ है क्लास इलेवेंथ में पी का, मटर का। इसके अलावा बीन का भी हम लोग एग्जाम्पल ले सकते हैं, जहाँ पर प्लेसेंटा जो है एक रिज बना रहा है अलॉन्ग the ventral suture. तो ये देखिए मटर है और इस मटर को अगर हम लोग यहाँ से ओपन कर लेते हैं तो ओपन करके देखते हैं कि जो एक स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया गया है उस स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश कर लेते हैं। बहुत आसान है, कुछ ऐसा दिमाग नहीं ख़राब करना है। ये देखिए, ठीक है, थोड़ा सा मैं नीचे करता हूँ तो ज़्यादा क्लियर होगा। अब इसमें देखिए ये वाला जो पॉइंट आपको दिख रहा है, this is called the ventral suture. मैं शो करता हूँ यहाँ पे ये स्ट्रक्चर जो दिख रहा है आपको, ये है वेंट्रल सूचर जो ये इस तरह से जा रहा है, है ना, ये वेंट्रल सूचर है। और ये स्ट्रक्चर जो है this is called the placenta. मैं ऐसे करता हूँ, ये प्लेसेंटा है और ये हमारा सीड या ओव्यूल है, जैसा कि देखिए एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, है ना, ये एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। तो ये आपको समझ में आ रहा होगा कि ये मटर का दिया हुआ है। मटर खा भी लेता हूँ, अच्छी होती, मीठी लगती है। तो इसको ब्रेक करता हूँ तो एकदम क्लियर स्ट्रक्चर आ जाएगा। ये आ गया, ये देखिए। हम्म, तो ये जो है आपका प्लेसेंटा हो गया, जहाँ पे मेरी पेन का पॉइंट जा रहा है, और ये सीड हो गया और ये वेंट्रल सूचर हो गया। और ऊपर कर देता हूँ, अब आपको क्लियर नज़र आ रहा होगा। मैं यहाँ पे लिख, यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे और ज़्यादा क्लियर हो रहा है। तो ये क्या हो गया आपका प्लेसेंटा हो गया, ठीक है, ये जिससे अटैच्ड है प्लेसेंटा हो गया, और ये सीड हमारा या ओव्यूल हो गया, और ये स्ट्रक्चर जो आ रहा है इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, वेंट्रल सूचर बोल रहे हैं। तो ये हो गया मटर के अंदर Placentation. इस Placentation को हम लोग marginal Placentation कह रहे हैं। ओके, अब बीन में देखते हैं किस तरह का Placentation है। तो इसको ओपन करते हैं, टूट जाएगी लग रहा है, फिर भी कोशिश करते हैं कि सही से ओपन हो जाए बिना ज़्यादा टूटे हुए। देखिए को, हाँ, अब थोड़ा सा सही आ रहा होगा, आपको नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे भी देखिए वेंट्रल सूचर आपको नज़र आ रहा है, ठीक है, मैं इससे दिखाता हूँ। ये क्या है आपका वेंट्रल सूचर है, ये सीड है और ये रहा प्लेसेंटा, ठीक है। इधर भी दिखाता हूँ, ये देखिए प्लेसेंटा है, ये this is the placenta. ये स्ट्रक्चर जो है जहाँ से अटैच्ड है इसको हम लोग प्लेसेंटा कह रहे हैं। ऊपर करता हूँ, धुंधला हो जा रहा है, थोड़ा सा ब्लर हो जा रहा है, ठीक, ओके, तो क्लियर हो गया होगा कि ये Placentation जो है this is the marginal placentation. ये स्ट्रक्चर जो ऊपर वाला this is called the pod, है ना, इसको पॉड कहते हैं। जैसे कि इसमें है, या अभी हम लोगों ने जो मटर जी इसमें है, मटर खा गया मैं, तो ये स्ट्रक्चर जो है इसको हम लोग पॉड कहेंगे। ये जो आपका है ये पॉड है, ये पॉड कहलाएगा। आगे आते हैं, इसके बाद दूसरा Placentation कौन सा है, ये axileplacentation है, ठीक है। तो अब axileplacentation आप कहाँ मिलेगा, ये आपको रोज़ में, टोमेटो में और लेमन में। तो टोमेटो, लेमन और एक रोज़ तो नहीं अपने पास है। दूसरा एग्जांपल हमने यहाँ पे एक और लिया है उसका, क्या बोलते हैं, हरी वाली जो आती है शिमला मिर्च, है ना, कैप्स, कैप्सिकम, ग्रीन कैप्सिकम। तो ग्रीन कैप्सिकम में आपको दिखाता हूँ, ये देखिए आप ग्रीन कैप्सिकम में तो सेप्टम बना हुआ है, ये क्या है, सेप्टम है, है ना। ये जो है इसे हम लोग सेप्टम कह रहे हैं। और फिर उसके चारों तरफ क्या हुआ, सीड लगा हुआ है, ये देखिए इसे सीड अटैच्ड है। तो ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये लगभग ये दिस इज़ द सेप्टम, है ना, सूटम बोलते हैं, सूचम या सेप्टम इसको बोलते हैं, ये इवन सूचर वर्ड भी यूज़ हम लोग करते हैं। तो ये सेप्टम वाला हो गया, तो और ये लोक्यूल हो गया, लोक्यूल है ना, ओवरी क्या हो गई मेरी, मल्टी लोक्यूलर हो गई। तो ये भी आपको समझ में आ रहा होगा कि ये सेप्टम है और ये क्या है, सीड है। नेक्स्ट आते हैं, इसके बाद हम लोग लेमन का भी देख लेते हैं। अब ये देखिए एकदम क्लियर आपको लेमन का भी दिख रहा है कि ये सारे सीड या ओव्यूल हैं और ये जो बना हुआ है दिस इज़ द सेप्टम. तो ये प्रेजेंटेशन जो हम लोग है axileplacentation है, लेमन में, टोमेटो में और इसके अलावा हम लोग कैप्सिकम, टमाटर बचा हुआ है वो उसको भी दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे भी आपको सेप्टम नज़र आ रहा है और फिर प्लेसेंटा है, उसके साथ जुड़ा हुआ क्या है, सीड है, ठीक है। ये देखिए ये सेप्टम है, ये जो रेड कलर से है दिस इज़ द सेप्टम, ये प्लेसेंटा है और ये सीड जुड़ा हुआ है। तो टोमेटो का भी एग्जाम्पल हो गया। आज पूरा हम लोग सब्जी भाजी कर ले रहे हैं, फिर, फिर भी चलो समझ में अगर आ जाएगा तो अच्छा है, लाइक कीजिएगा ज़रूर, ओके। ये वाला देखिए ये फ्री सेंट्रल है, ठीक है, फ्री सेंट्रल, जहाँ पर नॉट फ्री सेंट्रल नहीं बोलेंगे बल्कि पेराइटल बोलेंगे। फ्री सेंट्रल तो दूसरा होगा, जैसे आपको कीवी में मिलेगा, ठीक है। चलिए घर में खाना बनना शुरू हो गया, आवाज़ें आना मिलेंगी। ये आपका देखिए सीड है और ये बाहर की तरफ प्लेसेंटा नज़र आ रहा है, ये देखिए ये प्लेसेंटा है और ये रहा हमारा सीड। तो क्यूकुम्बर यानी खीरे के अंदर भी आपको जो Placentation दिखेगा वो पेराइटल होगा, है ना। तो उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरह का Placentation पाया जाता है खीरे में और इसके अलावा टोमेटो में। अब जो फ्री सेंट्रल उसका अपने पास अभी मैं कलेक्ट नहीं कर पाया, दिमाग से निकल गया था, आज मार्केट गया तो सोचा था लेके आऊँगा लेकिन भूल गया। कीवी में आप देख सकते हैं, उसके अलावा बेसल का भी मैं दिखा दूँगा, मौका मिलेगा तो। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, थैंक यू।